हेलो नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल career pariwar में। मैं मुकेश कुमार आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, आज का क्लास हम लोग आगाज़ करते हैं। और अभी तक आपका जो प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक का जो टेस्ट चल रहा है वो आपका टोटल आपका 20 टेस्ट आपका हो गया है। टोटल 20 टेस्ट आपका हो गया है दोस्तों। और आज हम लोग देखेंगे फुल टेस्ट आपका टेस्ट नंबर 21, जिसमें होगा आपका 75 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको पूछे जाने की 100% संभावना है। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज जो आपका क्लास है वो देखिए सामान्य अध्ययन नहीं, आज बीएल, बीएड और डीएलएड से संबंधित आपको सवाल यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है, बीएड और डीएलएड से संबंधित आपको सवाल यहाँ पर मिलने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से अभी भी नहीं जुड़े हैं और अभी भी आप हमारा पीडीएफ प्राप्त नहीं किए हैं तो आपको इस नंबर पर मैसेज करना है और आपको दो सौ इक्यावन रुपये का सहयोग करना है। इसके लिए आपको फ़ोनपे या गूगल पे के माध्यम से इस नंबर पर सहयोग करके आपको इस नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज देना है। फिर आपको जो भी क्लास हुआ है, 20 क्लास 21 क्लास, सबका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा और भी अदर नोट्स आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर आपको सीटेट की भी तैयारी करवाई जा रही है, तो जो लोग अगर सीटेट की तैयारी कर रहे हो तो उनका भी एडमिशन चल रहा है और क्लास भी स्टार्ट हो गया है आपका सीटेट का। तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप सीटेट के लिए एडमिशन करा सकते हैं। चलिए आज का हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का पहला सवाल कह रहा है कि सूचना का अधिकार विधेयक लोकसभा में कब लाया गया था। जी हाँ, क्वेश्चन पे थोड़ा सा गौर कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। सूचना का अधिकार यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन इसको कहा जाता है आरटीआई। ठीक है, आरटीआई से तीन चार प्रश्न बनता है आपको। लोकसभा में कब इसको लाया गया था क्वेश्चन पूछा गया था, तो लोकसभा में जो लाया गया वो आपको 2004 में लाया गया था। ठीक है, और देखिए इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा एक कि आरटीआई को पूर्ण रूप से लागू कब किया गया। जी हाँ, आरटीआई को भारत में पूर्ण रूप से लागू कब किया गया, तो इसको 12 अक्टूबर 2005 से लागू किया गया था।
तो देखिए यहाँ पर दिसंबर दे दिया, इसको काट दीजिए, यहाँ पर अक्टूबर लिख दीजिए। 12 अक्टूबर 2005 से इसको पूर्ण रूप से भारत में लागू किया गया था। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। लोकसभा में इसको लाया गया था 2004 में और 5 से इसको लागू कर दिया गया था। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है आपको आरटीआई से। आरटीआई का फुल फॉर्म भी आपको पूछ लेगा, राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, हिंदी में हो गया सूचना का अधिकार। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरटीआई को अधिनियमित कब किया गया था? क्या पूछेगा? अधिनियमित, इसको अधिनियमित कब किया गया था? तो पूरा डेट याद रखना है, 12 जून 2005। 12 जून 2005 को अधिनियमित किया गया और 12 अक्टूबर, 12 अक्टूबर है ना, 12 अक्टूबर 2005 को इसको लागू कर दिया गया था संपूर्ण भारत में, ठीक है। चलिए तो पहला सवाल हो गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट, और दूसरे सवाल पे चलते हैं। आपका दूसरा कह रहा है कि भारत की प्रथम मनोविज्ञान शाला स्थित है। देखिए सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, अपने अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिए। शेयर का नीचे आपको टिक दिया हुआ है, है ना, ऐसे वाला जो टिक दिया हुआ है उसे आपको शेयर कर देना है सभी लोगों को, है ना, व्हाट्सएप में या फिर फेसबुक में जहाँ भी आप शेयर करना चाहते हैं कर सकते हैं। कह रहा है कि प्रथम मनोविज्ञान शाला दोस्तों भारत में कहाँ स्थित है? देखिए ऑप्शन दिया गया है चेन्नई, प्रयागराज, लखनऊ या फिर दिल्ली। ऑप्शन में देखिए ऑप्शन यहाँ पर गलत दे दिया है, ऑप्शन थोड़ा सा आप सुधार लीजिएगा, है ना, और इसको ऑप्शन में लखनऊ के जगह पे आप यहाँ पर कर लीजिएगा कोलकाता, ठीक है, कोलकाता, इसको आप कोलकाता कर लीजिएगा। भारत की प्रथम मनोविज्ञान शाला कहाँ स्थित है? कोलकाता में है, और इसकी स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 1916 ईस्वी में, ठीक है, याद रखिएगा। और ये जो स्थापना किया गया था ये कोलकाता यूनिवर्सिटी में किया गया था, ठीक है, कोलकाता में, कोलकाता यूनिवर्सिटी में किया गया था प्रथम मनोविज्ञान शाला। आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर सी, सुधार लीजिएगा, 1916 ईस्वी। तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा था कि बाल कल्याण पंजिका है। बाल कल्याण पंजिका क्या है? विद्यालय अभिलेख है या फिर शैक्षिक अभिलेख है, आर्थिक अभिलेख है या सामाजिक अभिलेख है? तो ये हो जाएगा आपका विद्यालय अभिलेख, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए। नेक्स्ट है आपका फाइव फोर नंबर प्रश्न, कह रहा है कि प्राकृतिक आपदाएं कितने प्रकार की होती है? जी हाँ, प्राकृतिक आपदाएं कितने प्रकार की होती है? तो ऑप्शन है तीन, दो, छः या पाँच। देखिए ऐसे तो प्राकृतिक आपदाएं बहुत प्रकार का होता है, लेकिन मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो पांच प्रकार की होती है, ठीक है। मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो पांच प्रकार की होती है, जैसे कि आपको भूकंप हो गया, बाढ़ हो गया, सूखा हो गया, सुनामी हो गया, ज्वालामुखी हो गया, ये सभी क्या है तो प्राकृतिक आपदाएं हैं। ये मुख्य प्राकृतिक आपदाएं हैं। और भी बहुत सारे प्राकृतिक आपदाएं हैं, है ना, जैसे कि भूस्खलन होता है आपका, प्राकृतिक आपदाएं हैं, ठीक है। तो और भी बहुत सारे आपदाएं हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर डी हो जाएगा।
ठीक, चलिए नेक्स्ट है कि समय सारणी से बचत होती है। जी हाँ, समय सारणी जो तैयार किया जाता है उससे किसका बचत होता है, है ना? आय की बचत होती है, या समय और श्रम की बचत होती है, या शिक्षण की, या फिर व्यय की। तो समय सारणी से किसकी बचत होती है? तो इससे समय का भी बचत होता है और श्रम का भी बचत होता है, यानी कि दोनों का बचत होता है समय सारणी से। आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न पर, सिक्स नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध मूल्यांकन के भावात्मक पक्ष से होता है। जी हाँ, तो मूल्यांकन के भावात्मक पक्ष से किसका संबंध होता है? ऑप्शन है सूचनाओं का, तथ्यों के व्यवहारिक प्रयोग का, तथ्यों के विश्लेषण का, या फिर रुचियों का। तो सिक्स का क्या हो जाएगा आपका? सिक्स का हो जाएगा दोस्तों रुचियों का संबंध होता है आपका। आंसर नंबर डी हो जाएगा। देखिए क्लास जो है आपकी डेली नौ बजे रात में आपकी क्लास चलती है, ठीक है, डेली नौ बजे क्लास रात में चलती है और इसका लिंक आपको ग्रुप में शेयर कर दिया जाता है, जो भी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े हुए हैं वहाँ पर ही, ठीक है, वहाँ से आप आसानी से इसको देख सकते हैं। जितने भी अभी तक क्लास हुए हैं सबका वहाँ पर लिंक शेयर किया गया है, आप वहाँ से आराम से देख सकते हैं सभी क्लास को। नेक्स्ट है कि सतत और व्यापक मूल्यांकन की प्रक्रिया में मुख्यतः कितनी क्रियाएं होती है। जी हाँ, तो सतत और व्यापक मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है इसमें कितनी क्रियाएं होती है दोस्तों, तो इसमें चार क्रियाएं होती है, याद रखिएगा, है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कितनी क्रियाएं, चार क्रियाएं। अगला जो प्रश्न है वो कथन वाला प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि यह किसका कथन है। जी हाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि क्रियात्मक शोध का तात्पर्य उस प्रक्रिया से है जिसके द्वारा अभ्यासकर्ता अपने निर्णय एवं क्रियाओं का मार्गदर्शन, संशोधन, मूल्यांकन करने के लिए अपनी समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करता है। ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है ऑप्शन दिया गया है गुड का है, या फिर फ्रॉबेल का है, महात्मा गांधी का है, या फिर कोरे का है। तो ये जो कथन है दोस्तों वो हो जाएगा आपका कोरे का, ठीक है, किसका हो जाएगा? कोरे। नेक्स्ट जो प्रश्न है नाइन नंबर चलते हैं। कह रहा है कि मूल्यांकन का मूल्यांकन का वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा शिक्षक एवं छात्र यह निर्णय करते हैं कि शिक्षण लक्ष्यों को प्राप्त किया जा शिक्षण लक्ष्यों को प्राप्त किया जा रहा है या नहीं। ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है वो है आपका क्रॉनबैक का, ठीक है। जो ये कथन होता है ना, थोड़ा सा ये टफ लगेगा आपको क्योंकि ये याद करना पड़ेगा, इसमें तो कुछ ट्रिक वगैरह है नहीं, है ना। ये तो याद करने की ये जो बात किसने कही है, तो याद रखिएगा क्रॉनबैक ने कही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि छात्रों का पूर्व ज्ञान जानने में कौन सा कौशल सहायक है। जी हाँ, तो छात्र के जो पूर्व ज्ञान जानने में कौन सा कौशल इसमें सहायक होता है? ऑप्शन है आपका प्रस्तावना कौशल, उद्दीपन परिवर्तन कौशल, पुनर्बलन कौशल या फिर व्याख्या कौशल। तो दस का हो जाएगा आपका राइट आंसर प्रस्तावना कौशल। आंसर नंबर हो जाएगा आपका ए नंबर।
चलिए अगला है आपका ग्यारह नंबर प्रश्न, कह रहा है कि प्रस्तावना कौशल का मुख्य घटक क्या है? तो ऑप्शन है प्रश्नों की संरचना, लेखन की स्पष्टता, उचित श्रृंखलाबद्धता या फिर कथनों में तात-, तार, तारतम्यता। तो प्रस्तावना कौशल का प्रमुख घटक क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा उचित श्रृंखलाबद्धता, यानी कि आंसर नंबर हो जाएगा आपका सी नंबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका बारह नंबर प्रश्न, कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर दवे समिति ने, ठीक है, किस समिति ने? दवे समिति ने। और किस स्तर पर? तो प्राथमिक स्तर पर। दवे समिति ने किन विषयों में अपेक्षित अधिनियम सॉरी अपेक्षित अधिगम स्तर का निर्धारण किया है? देखिए आप क्वेश्चन को एक बार समझ में नहीं आवे तो दो बार जरूर पढ़ा कीजिए, है ना, क्योंकि दो बार में आपको पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो दो बार क्वेश्चन को आप जरूर पढ़िए, एग्जाम हॉल में भी आप ऐसा जरूर करिएगा, है ना, क्योंकि एक बार में लगता है हड़बड़ में गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, इसलिए हड़बड़ नहीं करना है, एक बार आराम से पढ़िए, दो बार पढ़िए। ठीक है, आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है फिर भी थोड़ा सा आपको ऑप्शन के अनुसार आप उसको छाँट सकते हैं। कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर दवे समिति ने किन विषयों में अपेक्षित अधिगम स्तर का निर्धारण किया है? ऑप्शन है भाषा अधिगम, गणित अधिगम, पर्यावरण अधिगम या उपयुक्त सभी। तो बारह का हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी। ठीक है, सभी अधिगम का निर्धारण किया गया है। नेक्स्ट है कि गणित किट का उपकरण क्या है? देखिए गणित किट का तो ऐसे बहुत सारा उपकरण है, है ना, गणित किट के लिए बहुत सारा उपकरण है। आप जो बच्चे लोग का जो मैथ का बुक होता है उसमें आपको इसका गणित किट के उपकरण के बारे में वहाँ पर दिया हुआ है। तो ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर हो जाएगा डोमिनो, है ना, यहाँ ज मिटा दीजिएगा, डोमिनो हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, ये गणित किट का उपकरण है आपका। नेक्स्ट चलते हैं आपका चौदह नंबर प्रश्न, कह रहा है कि शिक्षण प्रक्रिया में समाहित प्रक्रिया होती है। जी हाँ, शिक्षण प्रक्रिया में समाहित प्रक्रिया कितनी होती है? दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो ये हो जाएगा आपका तीन प्रक्रिया होती है, आंसर नंबर बी। नेक्स्ट है आपका पंद्रह नंबर, कह रहा है कि व्यक्तित्व के तीन रूप, व्यक्तित्व के कितने रूप? तो तीन रूप, एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक या फिर एक्टोमॉर्फिक किसने बताया है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए व्यक्तित्व का तीन रूप कौन-कौन से? तो एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक और एक्टोमॉर्फिक किसने बताया है? क्रेस्मर ने या सेल्डन ने या फ्रायड ने या फिर युंग ने? तो पंद्रह का हो जाएगा दोस्तों आपका सेल्डन ने बताया है। ठीक है, ये तीन रूप आप याद रखिएगा किसने बताया, तो सेल्डन के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है कि आदत दूसरा स्वभाव है या किसका कथन है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है। आदत जो है, हैबिट जो है, ये दूसरा स्वभाव है, ये किसका कथन है? जेम्स का या फिर मर्सैल का या गैरेट का या फिर वारेन का? सोलह का हो जाएगा आपका जेम्स का। किसका कथन है? जेम्स का ये कथन है। नेक्स्ट है आपका सत्रह नंबर प्रश्न, कह रहा है कि वह गुण जिसमें व्यक्ति किसी कार्य के प्रति शक का भाव नहीं रखता है। जी हाँ, वह गुण जिसमें व्यक्ति किसी कार्य के प्रति शक का भाव नहीं रखता है वरन प्रत्येक कार्य के प्रति संवेदनशीलता का भाव रखता है, ये क्या कहलाता है? हिंसा कहलाता है या सहमति जन्यता कहलाता है या अच्छाई या फिर इनमें से सभी कहलाता है। तो सह इसको कहा जाता है दोस्तों सहमति जन्यता। ठीक है, आंसर नंबर हो जाएगा आंसर नंबर आपका बी नंबर। चलिए अगला प्रश्न है आपका 18 नंबर। जितने लोग देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, है ना, वीडियो को एक बार जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लीजिएगा तभी आपको डेली वीडियो मिल पाएगा। सब्सक्राइब करने के बाद ये फ़ायदा है कि आपको वीडियो खुद ब खुद आपके मोबाइल पर पहुंच जाएगा। समझ रहे हैं ना, 9 बजे जैसे ही 9 बजेगा आपके मोबाइल पर घंटी बज जाएगा, आप आराम से उसको खोल के देख लीजिएगा। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि बार बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो लाल बटन है उसको दबा दीजिए तो वो काला हो जाएगा और बगल में घंटी है उसको बजा लीजिए। अगला प्रश्न है कि बालक की सबसे महान आवश्यकता और सबसे बड़ा रक्षक चरित्र है, शिक्षा नहीं, यह कथन किसका है? जी हाँ, यानी कि कह रहा है कि बालक का सबसे बड़ा जो आवश्यकता और सबसे बड़ा जो रक्षक है वो क्या है? चरित्र है, शिक्षा नहीं है। ये कथन किसका है? ऑप्शन है आपका स्पेंसर, वुडवर्थ, युंग या फिर फ्रायड। तो ये जो कथन है वो है आपका स्पेंसर का। आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए। ठीक है, चलिए अगला सवाल है कि व्यवहारवाद के जनक कौन है? जी हाँ, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, व्यवहारवाद के जनक। तो व्यवहारवाद के जनक जो है दोस्तों वाटसन है, वारेन है, युंग है या फिर जॉन ड्यूवी है। आंसर हो जाएगा आपका जे बी वाटसन। इनका पूरा नाम क्या है? जे बी वाटसन। तो जे बी वाटसन है, है ना, और इन्होंने व्यवहारवाद के कब खोज किया था? तो 1913 ईस्वी में, याद रखिएगा 1913 में किया था। और इसको कहा जाता है बिहेवियरिज्म भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बिहेवियरिज्म भी कहा जाता है व्यवहारवाद के जनक को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल में गुरु शिष्य संबंध थे। जी हाँ, तो ब्रिटिश काल में गुरु शिष्य संबंध कैसा था? गुरु और शिष्य का संबंध। ऑप्शन है मात्र औपचारिक था या फिर स्नेहपूर्ण था या फिर घनिष्ठ था, इनमें से कोई नहीं था। 20 का क्या हो जाएगा आपका? मात्र औपचारिक ये संबंध था, है ना, ब्रिटिश काल में गुरु और शिष्य के बीच मात्र औपचारिक संबंध था। चलिए अगला सवाल है कि ब्रिटिश काल में छात्रों के शैक्षिक विकास का मापन होता है। जी हाँ, तो ब्रिटिश काल में छात्रों के शैक्षिक विकास का मापन कैसे होता था? तो मौखिक परीक्षा के द्वारा होता था या फिर लिखित से होता था या क्रियात्मक परीक्षा के द्वारा या इनमें से सभी परीक्षा के द्वारा। तो 21 का हो जाएगा दोस्तों आपका इनमें से सभी परीक्षा के द्वारा छात्रों के शैक्षिक विकास का जांच होता था, मापन होता था आपका। ठीक है, मौखिक भी, लिखित भी और क्रियात्मक भी। अगला है आपका 22 नंबर।
22 कह रहा है कि प्रारंभिक ब्रिटिश काल में भारतीय शिक्षा के प्रचार प्रसार में उल्लेखनीय योगदान किसने दिया है? जी हाँ, तो प्रारंभिक ब्रिटिश काल में जो भारतीय शिक्षा है उसका प्रसार प्रसार में सबसे अहम योगदान किसका था? ऑप्शन है भारतीय पंडितों ने, या फिर ईसाई मिशनरियों ने, या भारतीय राजाओं एवं नवाबों ने, या इनमें से सभी। तो बाईस का इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, उल्लेखनीय योगदान कह रहा है तो सबसे अहम योगदान था ईसाई के मिशनरियों की। ठीक है, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, ईसाई मिशनरी। अगला है आपका ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न है कि ब्रिटिश काल में ब्रिटिश काल में किस शैक्षिक योजना ने भारतीय शिक्षा को भारतीय शिक्षा को सर्वाधिक प्रभावित किया था? जी हाँ, वो कौन सा शिक्षा था? ऑप्शन है गोखले का शिक्षा संबंधी प्रस्ताव, या फिर मैकाले का विवरण पत्र, या फिर वर्धा योजना, या फिर वुड का घोषणा पत्र। तो तेईस का क्या हो जाएगा? अपना अपना जवाब आप नीचे देते चलिए, ठीक है, अपना अपना जवाब नीचे कमेंट करते चलिए ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा, है ना। जवाब देने से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ मैंने इसका जवाब सही दिया या गलत दिया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो तेईस का हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी कि मैकाले का वितरण विवरण पत्र। और मैकाले का जो विवरण पत्र ये प्रस्तुत किया गया था आपको उन्नीस सौ पैंतीस में, ठीक है, याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंतीस में। नेक्स्ट है आपका कि ब्रिटिश कालीन शिक्षा के गुण थे। जी हाँ, तो ब्रिटिश कालीन शिक्षा के गुण कैसे गुण थे? ऑप्शन है कि पाश्चात्य भाषाओं को सीखना संभव हुआ, सुधार समाज सुधार में योगदान प्राप्त हुआ, या शिक्षा का प्रसार हुआ, राष्ट्रीय चेतना विकसित हुई, या इनमें से सभी। तो 24 का हो जाएगा दोस्तों इनमें से सभी, ठीक है, आंसर नंबर डी। नेक्स्ट है आपका 25 नंबर, कह रहा है कि किसने कहा था। जी हाँ, फिर से आ गया आपका कथन वाला सवाल। कह रहा है कि किसने कहा कि सामाजिक संबंधों में परिपक्वता ग्रहण करना सामाजिक विकास है। जी हाँ, सामाजिक संबंधों में परिपक्वता ग्रहण करना सामाजिक विकास है। ये कथन किसका है? थॉर्नडाइक, हरलॉक, फ्रॉबेल या फिर जॉन डीवी। तो 25 का हो जाएगा आपका आंसर नंबर बी, यानी कि ये जो कथन है वो हरलॉक का है। हरलॉक जो थे ना, ये कहाँ के थे? तो ये थे आपके ब्रिटेन के, ठीक है, याद रखिएगा ये ब्रिटेन के थे, ठीक है। और इनका जो जन्म हुआ था वो आपका 1632 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। थॉर्नडाइक कहाँ के तो दोस्तों बताइए तो कमेंट करके, थॉर्नडाइक कहाँ के थे? तो ये यूएसए के थे, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। अब इनका जन्म हुआ था 1874 में। फ्रॉबेल कहाँ के थे? तो ये थे आपको जर्मनी के। फ्रॉबेल कहाँ के थे? तो ये जर्मनी के थे। ये भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कि ये वैज्ञानिक कहाँ के थे, ठीक है। और जॉन डीवी कहाँ के थे? तो जॉन डीवी थे आपको यूएसए के, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया आपका 25 नंबर। अगला है 26 नंबर प्रश्न, कह रहा है कि क्रमिक विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? जी हाँ, कौन सा विकास? तो क्रमिक विकास, है ना, क्रमिक विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक। ऑप्शन है किंग एवं थॉर्नडाइक, स्किनर, नन या फिर अरस्तु। 26 का हो जाएगा किंग एवं थॉर्नडाइक इसके प्रतिपादक हैं। किसके? तो क्रमिक विकास के सिद्धांत का। चलिए अगला है कि अधिक तनाव का काल। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अधिक तनाव का काल किस अवस्था को कहा जाता है? जी हाँ, शैशवावस्था या किशोरावस्था या बाल्यावस्था या प्रौढ़ावस्था। तो अधिक जो तनाव रहता है ना वो किशोरावस्था में देखने को मिलता है बच्चों में, और इसका जो उम्र होता है वो कितना होता है, बारह से अठारह वर्ष, ठीक है, बारह से अठारह। शैशवावस्था की उम्र कितनी होती है, तो जीरो से लेकर के छः वर्ष तक, और बाल्यावस्था का उम्र कितना होता है, तो छः से लेकर के बारह वर्ष तक, और प्रौढ़ावस्था का अठारह से लेकर के ऊपर, ठीक है, अठारह से ऊपर जितने भी उम्र के हैं वो प्रौढ़ावस्था में आ जाएंगे आपको, ठीक है। तो ये चारों है, चारों का एज भी आपको पूछा जाता है, याद रखिएगा। और सबसे अधिक तनाव का उम्र जो कहा जाता है वो है आपको किशोरावस्था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है। जी हाँ, सूक्ष्म गतिक कौशल उदाहरण कौन सा है, चढ़ना है, फुदकना है, दौड़ना है या फिर लिखना है। देखिए तो सूक्ष्म गतिक गतिक कौशल का उदाहरण जो है वो है आपका लिखना, है ना। आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर डी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका उनतीस नंबर, उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि नर्सरी कक्षा में, जी हाँ, किस कक्षा में, नर्सरी कक्षा में शुरुआत करने के लिए कौन सी विषय वस्तु अच्छी रहेगी। देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, पहले भी ये क्वेश्चन बताए थे और काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर नर्सरी कक्षा में शुरुआत करना है तो बच्चा को कौन सा विषय वस्तु पढ़ाना चाहिए, तो वो हो जाएगा मेरा परिवार, ठीक है। सबसे पहले मेरा परिवार, उसके बाद बच्चा आगे बढ़ेगा। आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रविंद्र में संधि है। जी हाँ, तो रविंद्र में कौन सा संधि है बताइए, दीर्घ स्वर संधि है, यन संधि है या गुण संधि या वृद्धि संधि है। देखिए दो चार यहाँ पर हिंदी भी दे दिया है तो इसको नेग्लेक्ट कीजिएगा, हिंदी तो ऐसे सिलेबस में नहीं है लेकिन दो चार यहाँ पर हिंदी दे दिया है तो उसके लिए टेंशन आपको नहीं लेना है। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीस का आंसर नंबर हो जाएगा दीर्घ स्वर संधि। नेक्स्ट है कि देवेंद्र में संधि है, देवेंद्र में कौन सा संधि है, ऑप्शन है गुण संधि, यन संधि, अयादि संधि या कोई नहीं। इकतीस का हो जाएगा गुण संधि। अगला प्रश्न है आपका बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर जो प्रश्न है काफ़ी अच्छा सवाल है, कह रहा है कि इको यंची किस संधि का सूत्र है। जी हाँ, तो इको यंची किस संधि का सूत्र है, वो हो जाएगा यन संधि का ये सूत्र है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी थ्री नंबर। थर्टी थ्री है कि याद गुण किस संधि का सूत्र है, तो तैंतीस का हो जाएगा दोस्तों आपका गुण संधि का ये भी सूत्र है। नेक्स्ट है कि उत्साह क्या है। जी हाँ, उत्साह क्या है, भाववाचक है या फिर गुणवाचक या क्रियावाचक या इनमें से कोई नहीं, तो ये हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। अगला है कि करुणा क्या है, करुणा क्या है, गुणवाचक है, निपात है या भाववाचक है या फिर इनमें से कोई नहीं है। पैंतीस का हो जाएगा ये भी भाववाचक संज्ञा है। और नेक्स्ट है आपका थर्टी सिक्स नंबर। तो ये था पाँच छः कुछ हिंदी का भी सवाल यहाँ पर दे दिया गया है। चलिए उससे भी घबराना नहीं है, कहीं हिंदी भी दो चार आपको पूछ ना लिया जाए, है ना, क्योंकि बार बार टीचर में पूछ लिया जाता है और इसे सिलेबस में तो नहीं दिया है लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा सा देख लिए। नेक्स्ट है कि विशिष्ट बालकों के अंतर्गत कौन आते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विशिष्ट बालक ऑप्शन है पिछड़ा बालक, प्रतिभाशाली बालक या मंद बुद्धि बालक या इनमें से कोई नहीं। तो 36 का हो जाएगा आपका आंसर नंबर डी, यानी कि विशिष्ट बालक के अंतर्गत तीनों प्रकार के बालक आते हैं। एक तो पिछड़ा हुआ बालक भी, प्रतिभाशाली बालक भी आते हैं और मंदबुद्धि बालक भी आते हैं इसमें। अगला है थर्टी सेवन नंबर प्रश्न कह रहा है कि शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों को सामान्यतः होता है। जी हाँ, शारीरिक रूप से कह रहा है, शारीरिक रूप से जो अक्षम बच्चा है उसमें क्या होता है। ऑप्शन है डिस्ग्राफिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्मिथिया या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए डिसग्राफिया जो है ना ये लेखन कला से है और लेख बच्चा लिखता किससे है तो हाथ से है। तो इसमें क्या होगा, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चा है तो लिखने में उसको क्या होता है, टाइपिंग करने में क्या होता है, उसको कठिनाई होता है। तो इसका जो मेन आंसर, राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, डिसग्राफिया से संबंधित है शारीरिक रूप से अक्षम। या फिर यहाँ पर आपको पूछ सकता था कि लेखन या फिर टाइपिंग रूप, टाइपिंग करने में अक्षम बच्चा किसके अंतर्गत आएगा, तो वो भी डिसग्राफिया के अंतर्गत ही आएगा। ठीक है, डिस कैलकुलिया, यहाँ पर पूछा है डिसकैलकुलिया, तो डिसकैलकुलिया जो है दोस्तों ये गणित से संबंधित है आपका, है ना, गणित से संबंधित है आपका डिसकैलकुलिया। और एक होता है आपको डिसमिथिया, तो डिसमिथिया जो है ये तनाव महसूस करता है। क्या महसूस करता है यार लिख लीजिएगा, तनाव महसूस करता है डिसमिथिया। और एक और होता है डिसलेक्सिया। ठीक है, तो जो डिसलेक्सिया होता है वो उसमें पढ़ने में बच्चों को कठिनाई होती है। ठीक है, जो वर्ड होता है उसको बच्चा क्या पढ़ता है, उल्टा पढ़ लेता है। जैसे कि सौ को बच्चा क्या पढ़ लेता है, वाज पढ़ लेता है, है ना, बच्चा इसको उल्टा पढ़ लेता है। तो जो उल्टा पढ़ता है उसको कहते हैं डिसलेक्सिया से ग्रसित बच्चा। ठीक है, उसको पढ़ने में कठिनाई होता है। नेक्स्ट है आपका थर्टी एट नंबर। थर्टी एट कह रहा है कि मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है, है ना। मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उनको बनाए रखना अध्ययन का ये केंद्र बिंदु है। ये कथन किसका है? ऑप्शन है ड्रेवर का, सैफर का, हैसफील्ड का या फिर लैंडेक्स का। अड़तीस का क्या हो जाएगा आपका, ये जो कथन है दोस्तों ये ड्राइवर का कथन है। ठीक है, आंसर नंबर हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए। चलिए वीडियो को सभी लोग लाइक कर दीजिए जितने लोग देख रहे हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो डेली आपको नौ बजे से खुद ब खुद आपके मोबाइल पर ये आपको वीडियो पहुंच जाएगा, आपके नोटिफिकेशन आपको चला जाएगा। कह रहा है कि प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। जी हाँ, प्रतिभाशाली होने का कौन सा संकेत नहीं है? तो विचारों में सृजनात्मकता, दूसरों के साथ लड़ना या अभिव्यक्ति से अनूठापन या फिर कौतूहल। थर्टी नाइन का क्या हो जाएगा, दूसरों के साथ लड़ना, ये क्या है? ये प्रतिभाशाली होने का कभी संकेत हो सकता है? आप किसी से लड़ाई कीजिएगा तो आपके अंदर प्रतिभाशाली है, बिल्कुल नहीं है। तो इसका राइट गलत आंसर हो जाएगा। ये, ये गलत पूछ रहा था, कौन सा नहीं पूछ रहा था, है ना। विचारों में सृजनात्मकता, ये हो गया प्रतिभाशाली। अभिव्यक्ति से अनूठापन, ये भी आपको प्रतिभाशाली होता है। नेक्स्ट है आपका फोर्टी नंबर प्रश्न। चालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि प्रतिभाशाली विद्यार्थी, कह रहा है कि प्रतिभाशाली विद्यार्थी अपने क्षमताओं को तब तक विकसित कर पाएंगे जब तक बार बार उनकी परीक्षा होगी, या फिर वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया से जुड़ते हैं, या उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाएगा, या वे निजी कोचिंग संस्थाओं में पढ़ेंगे। ये भी गलत हो गया और बार बार उनकी परीक्षा होगी, ये भी गलत हो गया। पहले ऑप्शन को छांटने का प्रयास कीजिएगा। वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया से जुड़ेंगे और एक बच गया उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाएगा। तो 40 का क्या होगा? 40 का जो राइट हो जाएगा उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाएगा, यानी कि जो प्रतिभाशाली बच्चा है ना वो उनसे अलग करके अगर उसको पढ़ाया जाए तो वो ज़्यादा विकास कर पाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका 41 नंबर। अच्छा, जो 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 दोस्तों प्रधान शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं या फिर प्रधानाध्यापक की तैयारी कर रहे हैं और अभी भी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं और अभी भी अगर हमारा पीडीएफ आपको नहीं मिला है तो प्लीज़ आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए। आपके लिए करना क्या है तो इस नंबर पर मैसेज करना है या कॉल करना है और उससे पहले आपको फ़ोन पे या फिर गूगल पे के माध्यम से दो सौ इक्यावन रुपये का आपको सहयोग करना है और उसके बाद आपको पीडीएफ है, वीडियो है, नोट्स है, सारे आपको अपने आपके व्हाट्सएप पर आपको मिल जाएगा। जो भी पहले क्लास हो गया वो भी मिल जाएगा और आगे जो क्लास होगा वो भी आपको वहाँ पर मिलते रहेगा। ठीक है, बस इतना पे करके आपको स्क्रीनशॉट हमारे इस नंबर पर भेज देना है और इसी नंबर पर पे भी करना है। ठीक है, तो जो लोग अगर जुड़ना चाहते हैं, जो लोग अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं और भी अदर पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वो इससे कांटेक्ट करें। नेक्स्ट है 41 नंबर। चलिए देखते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि प्लेटो के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है। जी हाँ, तो प्लेटो के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? ऑप्शन है शारीरिक विकास करना, व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास करना, चरित्र निर्माण करना या फिर जीविकोपार्जन करना। इकतालीस का क्या हो जाएगा आपका? चरित्र निर्माण करना। ठीक है, चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक नियमित शिक्षा के अंतर्गत आता है? हाँ ना, तो नियमित शिक्षा के अंतर्गत कौन सा आता है दोस्तों? पाठ्यक्रम, समाज, समुदाय या फिर राज्य। क्या हो जाएगा? पाठ्यक्रम हो जाएगा, नियमित शिक्षा के अंतर्गत आता है आपका आंसर नंबर ए। अगला है आपका 43 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक नियमित शिक्षा के अंतर्गत नहीं आता है। जी हाँ, तो नहीं वाला है तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। नियमित शिक्षा के अंतर्गत कौन नहीं आता है? पुस्तक, सॉरी स्कूल, पुस्तकालय, धर्म या फिर शिक्षण विधि। <coughs> सॉरी, तो नियमित शिक्षा के अंतर्गत धर्म नहीं आएगा, है ना, धर्म से कोई मतलब नहीं है, किसी भी धर्म का हो उससे कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आंसर हो जाएगा आंसर नंबर आपका सी नंबर। ठीक है, चलिए अगला है आपका 44 नंबर।
44 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुदूर शिक्षा का दूसरा नाम है? जी हाँ, सुदूर शिक्षा का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन है पत्राचार, गृह अध्ययन, स्वतंत्र अध्ययन या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका भी आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी, यानी कि आंसर नंबर डी हो जाएगा। देखिए ये क्लास सिर्फ आप ही के लिए चलाया जा रहा है और आप ही का एक सहयोग बस चाहिए ताकि ये क्लास निरंतर हम आगे जारी रख सकें, है ना। क्लास लेना भी इतना आसान काम नहीं है आपके लिए। डेली एक भी दिन अभी तक गायब मतलब नागा नहीं हुआ है, ठीक है, एक दिन भी गैपिंग नहीं हुआ है। आज 21 दिन हो गया, लगातार 21 दिन से आपका क्लास चल रहा है, चाहे वो संडे हो या मंडे हो या फिर सैटरडे हो, ठीक है। तो बस आप इसी प्रकार से हमारे चैनल पर बने रहिएगा, है ना, एक लाइक करते रहिएगा, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करते रहिएगा। प्रश्न कह रहा है कि सुदूर शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए आवश्यक है? जी हाँ, कौन सी शिक्षा? तो सुदूर शिक्षा। ऑप्शन है राष्ट्र की प्रगति के लिए, ज्ञान को अद्यतन करना, या फिर पत्राचार पाठ्यक्रम में सुधार के लिए, या फिर उपरोक्त सभी के लिए। 45 का क्या हो जाएगा दोस्तों? आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के लिए, आंसर नंबर डी। अगले सवाल है आपका 46 नंबर, कह रहा है कि सामाजिक तथा सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत किससे संबंधित है? जी हाँ, सामाजिक तथा सांस्कृतिक विकास काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए ये किससे संबंधित है? ऑप्शन है कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, जीन पियाजे या फिर वाटसन। तो ये हो जाएगा आपका वाइगोत्स्की, ठीक है, वाइगोत्स्की से संबंधित है सामाजिक एवं सांस्कृतिक विकास। देखिए कोहलबर्ग ने कौन सा सिद्धांत दिया है, कई बार पूछा गया है, नैतिक विकास का सिद्धांत। कोहलबर्ग क्या दिया है? नैतिक, नोट कर लीजिएगा, है ना, अगर आप नोट करते हैं ना तो आपके लिए रामबाण है, ठीक है, नैतिक विकास का सिद्धांत, क्योंकि नोट करना पढ़ाई का एक ही यही तरीका ही होना चाहिए, जो नहीं आ रहा है उसको नोट कर लीजिए बस। नेक्स्ट है जीन पियाजे। जीन पियाजे क्या दिए थे? तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, है ना, संज्ञानात्मक या फिर इसी को कहा जाता है विकासात्मक, है ना, संज्ञानात्मक है ये या फिर विकासात्मक सिद्धांत। वाटसन का कौन सा सिद्धांत है दोस्तों? तो ये है आपका व्यवहारवाद का सिद्धांत, ठीक है, व्यवहारवाद, व्यवहारवाद का सिद्धांत किसने दिया? तो वाटसन ने दिया था। संज्ञानात्मक या फिर विकासात्मक सिद्धांत किसने दिया? जीन पियाजे ने दिया। नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने दिया, याद रखिएगा, ठीक है। बार बार जब भी आता है तो मैं ये सब रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको याद हो जाए। और यहाँ से आपको फिक्स है कि प्रश्न आपको बनेंगे, बनेंगे ही बनेंगे, 100% बनेंगे, याद रखिएगा। इंद्रिय जनित गामक अवस्था का संबंध किस मनोविज्ञान से है? इंद्रिय जनित गामक अवस्था, ऑप्शन है जीन पियाजे, कोहलबर्ग, नन या फिर वाटसन। सैंतालीस का क्या हो जाएगा? जीन पियाजे। जीन पियाजे के बारे में अभी आपको बताए थे कि संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत या फिर विकासात्मक सिद्धांत का सिद्धांत किसने दिया? तो जीन पियाजे ने ही दिया। कोहलबर्ग के बारे में बता दिए कि नैतिक विकास का सिद्धांत। अगला है आपको 48 नंबर प्रश्न कह रहा है कि वस्तु अस्थायित्व बालकों में जब पाया जाता है तो वे वस्तुओं को आसानी से खोज लेते हैं, किस मनोवैज्ञानिक ने इसका संबंध है? तो किस मनोवैज्ञानिक से इसका संबंध है दोस्तों? जीन पियाजे से, गार्टन से, बीने से या फिर गुड से। 48 का हो जाएगा जीन पियाजे से इसका संबंध है, आंसर नंबर ए नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका फोर्टी नाइन कह रहा है कि सूझ का सिद्धांत किस मनोवैज्ञानिक का है? जी हाँ, सूझ का सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसने दिया सूझ का सिद्धांत? जिन पियाजे, कोहलर या फिर थॉर्नडाइक या फिर आपका गुड। तो सूझ का सिद्धांत दिया है दोस्तों आपका कोहलर महोदय ने, ठीक है। किसने? कोहलर ने। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं आपका पचास नंबर। जी हाँ, हम लोग अर्धशतक लगा चुके हैं, है ना, अर्धशतक हम लोग अब लगा चुके हैं। कह रहा है कि किसका कथन है कि वंशानुक्रम माता-पिता से संतानों को प्राप्त करने वाले गुण है। जी हाँ, तो वंशानुक्रम क्या है? तो माता-पिता से ही प्राप्त किया जाता है, है ना। और ये किसका कथन है? ऑप्शन है रूथ बेनेडिक्ट का, रॉस का, नन का या फिर फ्रॉवेल का। तो ये जो कथन है रूथ बेनेडिक्ट का है आपका आंसर नंबर ए। अगला है आपका इक्यावन नंबर, कह रहा है कि कोहलर ने, है ना, किसने? तो कोहलर ने अपने सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किसके ऊपर प्रयोग करते हुए किया था? जी हाँ, तो अगर आप हमारा पिछला वाला वीडियो देखे होंगे, है ना, जिसमें हम सभी सिद्धांत को एक वीडियो में हम क्लियर किए थे, लगभग पचहत्तर छिहत्तर प्रश्न, तो अगर वो वीडियो देखे होंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था, वहाँ से पाँच से दस प्रश्न फिक्स था। ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, है ना। और अभी बी एल एड डी एल एड पर हम थोड़ा सा ज़्यादा गौर कर रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं, है ना, तो आप लोग भी इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। तो कोहलर जो प्रयोग किया था दोस्तों, ये किया था वनमानुष पर, ठीक है। किस पर किया था? वनमानुष पर किया था। और ये जो वनमानुष था इसका नाम पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसका जो नाम था वो था सुल्तान। क्या नाम था? सुल्तान। जी हाँ, तो इसका नाम था सुल्तान। बिल्ली पर प्रयोग किसने किया था बताइए तो? बिल्ली पर प्रयोग किसने किया? तो आप नोट कर लीजिएगा थॉर्नडाइक। किसने किया था? थॉर्नडाइक ने किया था आपको बिल्ली पर प्रयोग। कुत्ता पर किसने किया था दोस्तों? तो कुत्ता पर किया था आपको पावलोव ने। किसने किया था? पावलोव ने किया था कुत्ता पर प्रयोग, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं आपका बावन नंबर। आंचल में, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी, ये कथन किसका है दोस्तों? आंचल में है दूध और आंखों में पानी, ये कथन किसका है? मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद या फिर सुभद्रा कुमारी चौहान का। 52 का हो जाएगा आपका answer number A, Maithili Sharan Gupt का। अगला है कि ग्राम शिक्षा समिति में कितने अभिभावक होते हैं? जी हाँ, तो ग्राम शिक्षा समिति में कितने अभिभावक होते हैं? तिरपन का हो जाएगा आपका तीन अभिभावक होते हैं। नेक्स्ट है आपका 54 नंबर। 54 है कि ग्राम शिक्षा समिति के कुल कितने सदस्य होते हैं? तो ग्राम शिक्षा समिति के कुल पाँच सदस्य होते हैं, आपके आंसर नंबर ए हो जाएगा। अगला है आपका 55 नंबर, कह रहा है कि ग्राम शिक्षा समिति में कितने महिला अभिभावकों का होना आवश्यक है? जी हाँ, तो कितने महिला अभिभावक का होना जरूरी है ग्राम शिक्षा समिति में? तो आपका पचपन का हो जाएगा, एक महिला का होना वहाँ पर जरूरी है, आंसर नंबर ए।
अगला है आपका छप्पन नंबर, कह रहा है कि ग्राम शिक्षा समिति का गठन किस धारा के अंतर्गत आता है? जी हाँ, तो ग्राम शिक्षा समिति का जो गठन है ये आपका धारा नंबर बारह के अंतर्गत आता है, ठीक है। आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए। नेक्स्ट चलते हैं आपका फिफ्टी सेवन, कह रहा है कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली है, तो वर्तमान शिक्षा प्रणाली जो है वो कैसी है, है ना, अध्यापक केंद्रित है या बाल केंद्रित है या उपयुक्त दोनों है या कोई नहीं है। तो वर्तमान जो शिक्षा प्रणाली है ये आपको बाल केंद्रित है, है ना, बच्चा केंद्रित है। आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया ये सवाल। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं आपका फिफ्टी एट नंबर। प्रश्न कह रहा है कि कक्षा एक में कुल निर्धारित पाठ्य पुस्तकें हैं। जी हाँ, कक्षा एक में कुल कितने निर्धारित पाठ्य पुस्तकें हैं? तो कक्षा एक के बच्चों को तो ज़्यादा लोड हम देंगे नहीं, तो अंठावन का हो जाएगा केवल एक, ठीक है, केवल एक। नेक्स्ट है कि अधिगम का सूझ का सिद्धांत। जी हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि अधिगम का सूझ का सिद्धांत किसने दिया? तो सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत जो दिया है वो कोहलर महोदय के द्वारा दिया गया है। किसके द्वारा? कोहलर के द्वारा दिया है सूझ का सिद्धांत। और कोहलर ही प्रयोग किया था किस पर? तो वनमानुष पर, जिसका नाम क्या था? सुल्तान नाम था, ठीक है। और पावलोव किया था आपको कुत्ता पर, है ना, याद रखिएगा, और बिल्ली पर थॉर्नडाइक। नेक्स्ट है कि कोहलर ने जिस चिंपैंजी पर प्रयोग किया, जी हाँ यही क्वेश्चन तो ही बताए थे कि उस चिंपैंजी का नाम क्या था, तो उसका नाम क्या था? सुल्तान, है ना, क्या नाम था? सुल्तान, जी हाँ सुल्तान। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सिक्सटी वन नंबर। देखिए ये संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? जी हाँ, संज्ञानात्मक विकास, ये भी मैं आपको पीछे बता चुका हूँ कि संज्ञानात्मक विकास पूछे या फिर आपको विकासात्मक सिद्धांत पूछे, है ना, विकासात्मक, तो विकासात्मक सिद्धांत या फिर संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, दोनों जो है उनके जो प्रतिपादक है वो है आपको जीन पियाजे हैं, ठीक है। कौन है? जीन पियाजे। देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, क्या बताइए तो बहुबुद्धि, है ना, बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर बहुबुद्धि का? हार्वर्ड गार्डनर, है ना, हावर्ड गार्डनर। जो गार्ड होता है ना, ट्रिक से भी आप याद रख सकते हैं, जो गार्ड होता है, है ना, जो गार्ड होता है उसके पास क्या होता है, बहुत सारा बुद्धि होता है, क्योंकि हर एक प्रकार का आदमी होता है, आता है, है ना, तो उसके पास कई क्या होता है, बहुत ज़्यादा बुद्धि होता है। तो हम लोग भी जब पढ़ते थे तो इसी प्रकार से याद करते थे, है ना, कि गार्ड जो है वो बहुत बुद्धि होता है उसको, ठीक है। तो बहुबुद्धि किसने दिया, गार्डनर ने दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप याद कर सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक कारक सिद्धांत किसने दिया, बताइए तो एक कारक सिद्धांत बताए थे हम, क्योंकि बार बार ये रिपीट इसलिए करते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा आपको। तो एक कारक जो सिद्धांत दिया वो दिया था आपको अल्फ्रेड बीने, किसने दिया? अल्फ्रेड बीने ने दिया था एक कारक सिद्धांत को, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुद्धि का द्विकारक, है ना, बुद्धि का द्विकारक किसने दिया, ठीक है। तो बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया बताइए, तो बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया? तो वो दिया था दोस्तों आपको स्पीयरमैन। किसने दिया था? स्पीयरमैन दिया था आपको द्विकारक सिद्धांत। कब दिया था? तो 1923 में। ये क्वेश्चन है ना, बहुकारक, एक कारक, द्विकारक हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछ लिया जाता है क्योंकि दिमाग में आ जाता है ना, तो यहाँ पर मैं रिपीट कर दे रहा हूँ कि त्रिआयामी सिद्धांत, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि त्रिआयामी, त्रिआयामी सिद्धांत किसने दिया? जी हाँ, तो त्रिआयामी जो सिद्धांत दिया गया है ये किसके द्वारा दिया गया है? कमेंट कीजिए फटाफट, आप लोग फटाफट कीजिए। तो गिलफोर्ड ने दिया है इसको। किसने दिया है? गिलफोर्ड। त्रिआयामी सिद्धांत किसने दिया? गिलफोर्ड महोदय, ठीक है। तो बहुत सारा प्रश्न यहाँ पर बता दिया आपको। चलते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न। कह रहा है कि सामाजिक विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक। जी हाँ बताइए, सामाजिक विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? वाइगोत्स्की, हरलॉक, थॉम्पसन या फिर वुडवर्थ। क्या हो जाएगा? 62 का, 62 का हो जाएगा दोस्तों आपका वाइगोत्स्की, है ना, सामाजिक विकास के सिद्धांत वाइगोत्स्की। चलिए आज का अगला प्रश्न है कि बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जी हाँ, बहुकारक सिद्धांत। तो बहुकारक अभी आपको बताए थे कि कौन था, वो था आपको बहुकारक सिद्धांत थॉर्नडाइक, है ना, थॉर्नडाइक हो जाएगा, है ना, आंसर नंबर ए हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट है, अच्छा आज इतना ही प्रश्न था दोस्तों, है ना, आज 63 प्रश्न ही रहने देते हैं और आज इतना ही सेट था आपका, है ना, तो 63 ही आज यहाँ पर समाप्त हो गया। तो अगला बार से कोशिश करेंगे इसमें 75 ही हो, है ना, इसमें आज इतना ही था। चलिए कोई बात नहीं है, और आप सभी अच्छे से तैयारी करते रहिए, बस आपकी जो तैयारी की जिम्मेदारी हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, है ना, जितना आपको करवाते चलते हैं आप लोग, आप लोग उसको पूरा करते चलिए। एक न एक दिन देखिएगा आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, है ना। आप हमारे साथ बने रहिए बस इसी प्रकार से। लगभग अभी देखिए आज 21 क्लास हो गया है और आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सहयोग करें, है ना, क्योंकि सहयोग कीजिएगा तभी ये क्लास थोड़ा सा आगे जारी रहेगा आपका। दो सौ इक्यावन रुपये का इस नंबर पर आपको सहयोग करना है फ़ोन पे या गूगल पे के माध्यम से, और वो स्क्रीनशॉट ले करके हमारे इसी नंबर पर आपको व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना है। फिर आपको वहाँ पर पीडीएफ, वीडियो और नोट्स सभी चीज़ आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और दोस्तों सीटेट की भी क्लास चल रही है, है ना, तो जो लोग अगर सीटेट की तैयारी कर रहे हों, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, संस्कृत, शिक्षण शास्त्र, तो वहाँ भी आपको तैयारी चल रही है और उसका भी अभी एडमिशन चल रहा है और क्लास भी आपको चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आप फी भी के बारे में भी आपको यहाँ पर डिटेल से दे दिया गया है, तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। और आज का जो टेस्ट था वो टेस्ट नंबर आपका 21 यहाँ पर समाप्त होता है। और इसमें हम लोग देखें आज तिरसठ प्रश्न, है ना, आज तिरसठ काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न, उसके अलावा भी मैंने बहुत सारा प्रश्न यहाँ पर आपको बता दिया, तो 75 से ढेर ज़्यादा प्रश्न आपको यहाँ पर मैंने क्लियर कर दिया। यही इसी प्रकार से आप हमारे चैनल पर बने रहिए और देखते रहिए, पूरा वीडियो देखिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, स्किप करने से ना आपको छूट जाएगा, स्किप छूट जाएगा तो फिर आपको लगेगा कि हमारा तैयारी नहीं हो पाया है, ठीक है। फिर आप हमको दोष दीजिएगा कि आप पढ़ाए नहीं, तो आप पूरा देखिए ना, तब तो पता चलेगा। आप पीडीएफ लेकर के पढ़िए, है ना, तब ना। चलिए, तो ये रहा आज का 21 नंबर टेस्ट। ये कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। और ये व्हाट्सएप ग्रुप भी आपको दे दिया गया है, तो आप इस लोग इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और फिर हम कल मिलेंगे इसी टाइम 9 बजे और इसी वक्त इसी चैनल पर career pariwar पर। और तब तक के लिए good night, good bye and take care.